नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
एक्टर रोनित राय फिल्मों के अलावा business भी करते हैं। उनकी खुद की सिक्योरिटी एजेंसी है, जिसके जरिए वो बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज को सुरक्षा मुहैया कराते हैं। एक रिसेंट इंटरव्यू में रोनित ने कहा कि कोविड के वक्त उनकी हालत बहुत खस्ता हो गई थी। सिक्योरिटी गार्ड्स को सैलरी देने तक का पैसा नहीं आ रहा था। अपने कर्मचारियों को तनख्वाह देने के लिए उन्हें अपनी कार तक बेचनी पड़ी थी। रोनित ने कहा कि उस वक्त अमिताभ बच्चन, अक्षय कुमार और करण जौहर ने काफी दरियादिली दिखाई थी। बिना सर्विस लिए उन्होंने पेमेंट करना जारी रखा। इससे कुछ हद तक रोनित को काफी मदद मिली थी। रोनित ने कहा कि कोविड के वक्त 130 कर्मचारी मेरी फर्म में काम करते थे। उनकी फैमिलीज का भी ध्यान रखना पड़ता था। कुछ महीने पहले तक मेरे पास काम भी नहीं था। मैंने ज्यादा काम भी नहीं किया था। इसके बाद भी मैंने सोचा कि अपने सभी कर्मचारियों को पूरी सैलरी दूंगा। हालांकि मेरे पास सैलरी देने जितना पैसा नहीं था। फिर मैंने देखा कि घर में बहुत सारी चीजें ऐसी है जिसका कोई यूज नहीं है। रोनित ने कहा, मेरे पास कुछ गाड़ियां थी जिन्हें मैं काफी दिनों से यूज नहीं कर रहा था। एक मिनी कूपर थी जिसे मैं कभी चलाता भी नहीं था। घर में कुछ और लग्जरी सामान थे। इन सबको बेचकर मैंने अपने कर्मचारियों को उनकी सैलरी दी। मैंने उनके ऊपर कोई उपकार नहीं किया। यह करना मेरी जिम्मेदारी थी।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।